हे गाइस, कैसे हो आप सब? तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो income tax return हमारे पास डॉक्यूमेंट की चेकलिस्ट में आती है borrower की या इंडिविजुअल्स की, उनके अंदर हमें क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, किस किस पॉइंट को हमें इंपॉर्टेंटली देखना चाहिए, वो सब आज डिस्कस करेंगे हम। कोई ज़्यादा लेंथी वीडियो नहीं बनाएंगे आज का। तो सबसे पहले जो हमारे पास ITR डॉक्यूमेंट की चेकलिस्ट में आती है तो उसके दो पार्ट्स होते हैं। income tax return, चाहे वो borrower की हो चाहे वो गारंटर की हो, income tax return जो हमारे पास आती है उसके दो पार्ट्स होते हैं। एक तो होता है ITR V, एक होता है computation of income. Computation of income. ITR V जो होता है ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, ये हर एक केस में आपको सेम ही मिलेगा। ये जो computation of income है ये डिफरेंट हो सकता है क्योंकि ये यूजुअली सॉफ्टवेयर में से निकाला जाता है, कई लोग इसको मैनुअली प्रिपेयर करके भी देते हैं, तो ये कोई income tax की वेबसाइट से नहीं निकाला जाता, ये कोई income tax की वेबसाइट से नहीं निकाला, आ, नहीं मिलता। तो इस चीज़ का हमेशा अपने बैक ऑफ द माइंड ध्यान रखना कि ये मैनुअली प्रिपेयर्ड भी हो सकता है या जिन लोगों ने अपनी ITR को किसी सॉफ्टवेयर जैसे स्मार्ट टैक्स के थ्रू फाइल किया है तो वो सॉफ्टवेयर एक ऑटोमेटिकली एक और computation of income बना के देता है। तो कई लोग मैनुअल भी बनाते हैं इस चीज़ को। तो हमारे पास ऑलवेज जब भी आप income tax return की डिमांड करें अपने क्लाइंट से तो ITR V और computation of income दोनों चीज़ों की डिमांड करें। मैं इंपॉर्टेंस बताऊंगा कि दोनों की अपनी अपनी जगह पे क्या इंपॉर्टेंस है। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि ITR V होता क्या है। ये एक acknowledgement है, ये जस्ट एक acknowledgement है किसकी तरफ से? income tax डिपार्टमेंट की तरफ से। income tax डिपार्टमेंट की तरफ से किस बात की acknowledgement है कि आपकी ITR फाइल हो गई है, आपकी ITR फाइल्ड है, इस चीज की acknowledgement है। जैसे आप किसी दुकानदार के पास आ, कोई सामान खरीदने जाते हैं या आप कहीं पे भी किसी को फॉर एग्जांपल कोई पेमेंट करते हैं, आप बोलते हैं कि ये मैंने पेमेंट कर दी, मेरे को एक रसीद दे दो, मेरे को एक रसीद दे दो, तो जिसमें आपने एक ब्रीफ डिटेल लिख दिया कि भाई ये चीज़ ली है तो इसकी ये रसीद है कि आपने ये पेमेंट की है, ठीक है। तो उसी तरह से अगर हमने income tax पोर्टल पे जाके अपनी income tax return को फाइल किया है तो अपना जो income tax return फाइलर जो हम हम लोग हैं या borrower है या जो भी इंडिविजुअल है, वो income tax डिपार्टमेंट को बोलता है कि भाई साहब मैंने रिटर्न फाइल कर दिया पर मेरे को इसका प्रूफ तो दो, कोई रसीद रसीद तो दो कि भाई हमारी रिटर्न फाइल हो गई है। तो income tax डिपार्टमेंट उसको ITR V इशू करता है, जिसको आप सब, उसको acknowledgement बोलते हैं कि income tax डिपार्टमेंट एक्नॉलेज करके दे रहा है कि भाई आपकी रिटर्न फाइल हो गई है, ठीक है। अब जो ये ITR V होता है ये एक सिंगल पेज का ही होता है, ये एक सिंगल पेज का ही होता है। इसमें क्योंकि एक जस्ट एक रसीद है तो इसमें कुछ ब्रीफ इंफॉर्मेशन होती है आपके बारे में। जैसे आपका नाम इसमें लिखा होता है, आपका नेम इसमें लिखा होता है, आपका PAN no. लिखा होता है इसके अंदर, एड्रेस लिखा होता है इसके अंदर, income tax filing, return filing date लिखी होती है, फाइलिंग डेट कि किस तारीख को आपने फाइल की है, ठीक है, income, टोटल income कितनी आपने बताई है, कितना आपने टैक्स पे किया है, इस तरह से कब इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिकली वेरीफाई की है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन इसके अंदर गिवन होती है, ठीक है। पर ध्यान रखिए, अगर मान लीजिए आपका borrower है या आपका जो भी guarantors हैं वो तीन चार तरह से बिजनेस income को अपनी कमा रहे हैं, ठीक है, तो ITR V से खाली टोटल income आपको पता लगेगी आफ्टर ऑल डिडक्शन, जैसे 80C की डिडक्शन ले ली या कोई और उसने मेडिकल क्लेम की डिडक्शन ले ली, तो कोई डोनेशन की डिडक्शन ले ली, तो नेट ऑफ करके जो टोटल income आएगी वो यहाँ पे शो ऑफ की होती है सारी तरह की इनकम्स को मिक्स करके। तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि भाई इसकी income किस सोर्स से कितनी है, किस तरह से कमा रहा है ये income, हमारे बिजनेस से कोई income है भी या नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए आपको computation of income चाहिए होगा। Computation of income में जो इसकी ये टोटल income है और जो ये टैक्स है, इसकी डिटेल्ड कैलकुलेशंस होंगी, डिटेल्ड कैलकुलेशन होगी इसकी, बस इतना ही डिफरेंस है दोनों में। ITR V में समराइज्ड सारी चीजों का एक रसीद दे दी जाती है। अगर हमने जब चेक करना है कि उसकी टोटल income कैसे कैलकुलेट की गई, उसमें कौन-कौन सी income इंक्लूडेड है, कौन-कौन सी नहीं है, उसका टैक्स को कैसे कैलकुलेट किया गया, उसने कितना advance tax जमा करवाया, उसका TDS कितना कटा, उसने self assessment tax कितना जमा कराया, ये सारी चीजें हमें computation of income से पता लगेगी, इस तरह से नहीं पता लग सकती। तो computation of income भी आपके लिए इक्वली जरूरी है, ठीक है। अब आते हैं कि जब आपके सामने किसी borrower का ITR V आ गया, ITR v form आपके borrower का आपके सामने आ गया, borrower या गारंटर का, तो आपको पहली झलक में क्या-क्या चीजों को चेक करना है। देखिए, जो जो भी इंफॉर्मेशन वहां पे मेंशन्ड है आप उसको क्रॉस चेक करें अपने केवाईसी के साथ। आपके पास PAN card, PAN card, Aadhaar card आया होता है, PAN card and Aadhaar card आया होता है, फर्म का भी आया होता है, या जो जैसे भी हो, फर्म का या guarantors का, इंडिविजुअल्स का, ठीक है। तो रिस्क क्या रहता है, मान लीजिए फर्म है जिसका PAN number A B C D E one seven one eight F ऐसे करके है, ठीक है। जब आपने ITR V देखा, ITR V पे नाम तो फर्म का ही आ रहा है, पर आपने ये मिस कर दिया कि उस पर PAN no. कुछ और आ रहा है, उस पर PAN no. डिफरेंट है।
तो दैट मीन्स आपका जो क्लाइंट है वो आपको कोई और ही ITR बना के दे रहा है, अपनी फर्म की ITR तो आपको सबमिट ही नहीं करी। तो सबसे पहले तो आप अपने PAN no. को टैली कीजिए, PAN no. को टैली कीजिए अपने केवाईसी के साथ कि भाई जिस borrower को आप लोन देने जा रहे हैं, जिस गारंटर की गारंटी लेने जा रहे हैं, जो ITR आपको सबमिट हुई हैं ये उन्हीं की है ना, तो वो PAN no. से आप टैली कीजिए। जो एड्रेस ITR V पे मेंशन्ड है उसको आधार कार्ड से जरूर एक बार चेक कीजिए। हो सकता है कि ITR V पे पुराना एड्रेस हो या नया एड्रेस हो, आधार कार्ड पे डिफरेंट एड्रेस हो, तो अगर डिफरेंस है, डिफरेंस है तो क्लाइंट से पूछिए कि कहीं उसका ITR V में पुराना एड्रेस तो नहीं आ रहा, और जो आपको आधार कार्ड दिया उसमें अपडेटेड एड्रेस है, या वाइस वर्सा उल्टा भी हो सकता है कि आधार कार्ड में पुराना हो और ITR V में नया हो। तो उस सिनेरियो में आप अगर आधार कार्ड पे पुराना एड्रेस है तो उससे कोई एड्रेस प्रूफ नए वाले एड्रेस का लीजिए, ठीक है। तो इस चीज को चेक कीजिए। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको चेक करना है कि ITR filing date. ITR filing date में आपको देखना है कि भाई बंदा ड्यू डेट पे ITR भर रहा है कि नहीं भर रहा, ड्यू डेट पे फाइल हो रही है या नहीं हो रही। अगर डिलेड, डिलेड भी फाइल हो रही है, मान लीजिए मैं कहता हूं कि डिले से फाइल हुई है, तो भाई कोई डिले इतना बहुत ज्यादा डिले तो नहीं है। फॉर एग्जांपल अब जैसे फर्म्स की जो ऑडिट वाली ITR है उसकी लास्ट डेट थर्टी सितंबर है फॉर एग्जांपल, तो थर्टी सितंबर ड्यू डेट है, तो उसने लेट रिटर्न फाइल की, मान लो पंद्रह अक्टूबर को फाइल कर दी, बीस अक्टूबर को फाइल कर दी, पंद्रह बीस दिन का डिले हो गया, ऊपर नीचे हो गया, कोई इमरजेंसी आ गई थी, कुछ आ गई थी, डिले हुआ है तो आपको समझना तो पड़ेगा कि आपको डिले क्यों हुआ, बट पंद्रह बीस दिन का डिले शायद वो कोई बहाना बना दे तो जस्टिफाई हो सकता है। अब मान लीजिए कि थर्टी सितंबर ड्यू डेट थी, उसने जाके मार्च में फाइल की रिटर्न, तो भाई इतना डिले तो जस्टिफाइड नहीं है ना कि जो क्लाइंट अपनी इतना कंप्लायंस नहीं कर पा रहा तो कल को आपकी लोन, आपने जो एज अ बैंक उसको कंडीशंस लगाई हैं, आपने जो उसको बताया है कि हमारे साथ आपको इस तरह से चलना पड़ेगा, तो वो आपके साथ कैसे चलेगा जब सरकार के साथ ही नहीं चल पा रहा वो सही तरीके से, ठीक है। तो कई बार अब इसमें एक और पॉइंट भी इंपॉर्टेंट आ जाता है। अब आपके पास एक साल की वन ईयर की ITR तो आती नहीं है। अब जैसे आप borrower को फंड करते हो तो आपके आपके पास दो से तीन साल की ITR तो मिनिमम आप अपने बैंक में लेते होगे, दो या तीन साल की ITR. तो हमेशा लास्ट दो साल की ITR उठा के, लास्ट टू इयर्स की ITR उठा के उनकी फाइलिंग डेट का डिफरेंस जरूर ढूंढिए, फाइलिंग डेट का डिफरेंस जरूर ढूंढिए। कई बार ऐसे होता है कि दोनों ITR within a gap of पांच छह महीने फाइल की हैं, क्योंकि उसको पता था कि मैंने बैंक को लोन के लिए फाइल लगानी है तो बैंक मेरे से ITR मांगेगा ही मांगेगा, तो वैसे वो income tax डिपार्टमेंट वालों को कुछ समझता नहीं था, ITR देता नहीं था, तो बैंक वालों को लोन देने के लिए उसने फटाफट से ITR भर दी।
ठीक है, तो उस तरह से फाइलिंग डेट का डिफरेंस कोई ऐसे नजदीक नहीं होना चाहिए। बट हाँ, ये हो सकता है कि जैसे लास्ट ईयर कोविड की वजह से कुछ सर्कमस्टांशियल चीज़ों की वजह से जो ड्यू डेट थी वो income tax डिपार्टमेंट ने ही एक्सटेंड कर दी थी, एक्सटेंड करी गया करी गया करी गया। तो वो अगर एक्सटेंशन वाला ऐसा कोई ईयर था तो आप एक बार गूगल चेक कर लीजिए कि भाई, ये क्लाइंट से भी डिस्कस कर लीजिए कि भाई उस साल में कुछ एक्सटेंशन था या क्या था, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा। नहीं तो ITR V में भी आपको पता चल जाएगा कि वहां पे लिखा होगा कि ऑन और बिफोर ड्यू डेट फाइल हुई है, ऑन और बिफोर ड्यू डेट फाइल हुई है सेक्शन 139(1 में, ऐसा कुछ लिखा होगा वहां पे। नहीं तो 139(4 का रेफरेंस दिया होगा कि बिलेटेड रिटर्न है, कि लेट रिटर्न फाइल हुई है। ठीक है, तो PAN कार्ड हो गया, आपका एड्रेस हो गया, ठीक है, आपकी ITR की फाइलिंग डेट वहां पे वेरीफाई हो गई। अब वहां पे आप बोलेंगे कि अगर किसी का Date of birth चेक करना हो, Date of birth, तो Date of birth कई ITR V में नहीं आता, Date of birth या डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। कई लोग इस चीज को भी क्रॉस चेक करना चाहते होते हैं कि Date of birth को क्रॉस चेक कर लें कि कहीं भाई Date of birth में तो डिफरेंस नहीं है, डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन को चेक कर लें जी, ITR V में नहीं आता। ये यूजली अगर आपकी जो कंप्यूटेशन कंप्यूटर जनरेटर जनरेटेड होती है, जो computation of income जो मैंने पिछले स्लाइड में आपको बताया, जो कंप्यूटर जनरेटेड होती है जैसे स्मार्ट टैक्स सॉफ्टवेयर से निकल के आती है, उसमें Date of birth मेंशनड होता है। उसमें आप ध्यान से देखेंगे उसमें Date of birth आपका मेंशनड होगा। ठीक है, तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि चेक, वैसे तो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, बट कई बार ऐसे होता है कि हमें फॉर एग्जांपल कोई केस ऐसे हो जाता है कि जैसे मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं कि मेरे पास एक केस चल रहा था borrower का, तो उसका मेरे पास वो केवाईसी जो आ रहे थे उसके अंदर उसकी Date of birth वगैरह मेरे को कहीं से पता नहीं लग रही थी, या केवाईसी मेरे पास कंप्लीट नहीं आए थे। तो जब वो इनकम्प्लीशन थी तो Date of birth मेरे को चेक करनी थी, तो मैंने ITR की कंप्यूटेशन निकाली, वहां से एक बार Date of birth अपने रेफरेंस के लिए चेक कर ली। ठीक है, तो इस तरह से थोड़ा सा यूज कर सकते हैं, बट ये बहुत ही काइंड ऑफ रेयर ओकेजन है कि आपको कहाँ पे इसको यूज करना पड़ सकता है। तो और इसके अलावा वहां पे क्या होता है, ITR V में फॉर्म लिखा होता है कि कौन सा फॉर्म फाइल किया ITR का। अब जैसे डिफरेंट डिफरेंट ITR के फॉर्म्स होते हैं गवर्नमेंट के, ITR 1 2 3 4 अलग अलग फॉर्म्स होते हैं, अलग अलग तरह की नेचर ऑफ इनकम्स के लिए अलग अलग तरह के फॉर्म्स बनाए गए हैं। ठीक है, तो उसमें देखिए मैं समझाने को तो आपको समझा सकता हूं कि ITR 1, ITR 2, ITR 3, ITR 4, but मैं उस चीज के ऊपर इतना ज्यादा जाना नहीं चाहता। तो मैं जस्ट आपको ये समझाना चाहता हूं कि आप इस चीज को समझना, समझ लेना कि उसने रिटर्न जो है वो नॉर्मल रिटर्न फाइल की है या उसने जो अपनी रिटर्न है वो उस तरह से फाइल की है, प्रिजम्पटिव इनकम वाली फाइल की है। तो उन चीज़ों की कैलकुलेशंस में अभी अपनी जाना नहीं चाहता, क्योंकि वो एक देखिए income tax एक अपने अपने में वास्ट टॉपिक है, तो वो चीज़ें एक सेपरेट डिस्कशंस का पार्ट है, करेक्ट। तो इसके अलावा ITR V में आपकी होती है टोटल इनकम।
Total income and tax, ठीक है। अब आपको मैं एक चीज से लिंक करना चाहूंगा। जब आप सीएमए डाटा बनाते हैं, सीएमए डाटा या फाइनेंशियल शीट जो भी आप borrower की बनाते होंगे, उसमें जब आप नेट प्रॉफिट डालते हैं, प्रॉफिट डालते हैं, उसके नीचे आपको टैक्स की अमाउंट डालनी होती है। लिखा होता है फॉर्मेट में usually provision for tax, but provision for tax की जगह आपको बुक्स में प्रोविजन फॉर टैक्स नहीं डालनी होती, आपको जो ITR V में टैक्स होता है ना, वही यहाँ पे डालना होता है। तो जो यहाँ पे टैक्स की अमाउंट रिफ्लेक्ट करेगी वही अमाउंट ये आप यहाँ पे डालेंगे। ये नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स हो गया और ये आपका नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आएगा। यानी कि जब आप सीएमए डाटा अपने borrower का बनाएं तो borrower की ITR V में देखें कि उसका टैक्स अमाउंट कितना है, तो जो टैक्स अमाउंट उसका होगा वो यहीं पे उठा के उस टैक्स अमाउंट को डाल दें, करेक्ट। तो इसमें एक दो पॉइंट और आपके समझने वाले हैं, मैं आपको समझाता हूं कि कैसे। अब जैसे टोटल income है, मान लीजिए क्लाइंट की टोटल income है दस लाख रुपए और टैक्स है मान लीजिए दस हजार रुपये। आपका यहाँ पे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स या जो बिजनेस income है, net profit before tax word नहीं यूज करूंगा, जो आपकी बिजनेस income जो आपकी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आ रही है या कुछ भी लगा लीजिए, वो आ रही है मान लीजिए आठ लाख रुपए, ठीक है। तो अब आपने computation of income चेक किया, computation of income चेक किया, वहां पे देखा कि क्लाइंट की ना मल्टीपल सोर्स ऑफ income है। ये दस लाख जो है ये मल्टीपल सोर्स ऑफ income में बना है, जिसमें से सिंप्लिसिटी के लिए मैं बोल देता हूं कि आठ लाख आपके बिजनेस की income है और दो लाख रुपए मान लीजिए उसको कोई अदर इनकम्स है, जो कि जो इनकम्स उसकी बैलेंस शीट में नहीं आ रही, अदर देन बैलेंस शीट उसकी कोई इनकम्स आ रही है, नो मैटर व्हाट कोई भी इनकम्स आ रही है, ये प्रोपराइटरशिप केस में ज्यादा आपको दिक्कत आ सकती है। दो लाख रुपए की अदर इनकम्स आ रही हैं, आठ लाख की ये income आ रही है, तो यहाँ पे आप टैक्स अमाउंट कितना डालेंगे, क्योंकि आप बिजनेस income तो आपकी आठ लाख रुपए ही है as per computation of income, बाकी दो लाख रुपए है, तो जो टैक्स दस हजार रुपए का बना है तो वो तो अगर हम ये काइंड ऑफ ये तो द, आ, दस लाख रुपए पे बनाया हुआ है, तो यहाँ पे अगर आप दस हजार रुपए टैक्स डालेंगे तो आपका नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तो बहुत मतलब कम हो जाएगा, सात लाख नब्बे हजार रह जाएगा, जबकि ये एक्यूरेट पिक्चर नहीं है। एक्यूरेट पिक्चर क्या है कि जो ये दस लाख रुपए की income पे, दस लाख रुपए की income पे आपका दस हजार का टैक्स है, तो आठ लाख की income पे कितना टैक्स होना चाहिए, तो दस हजार डिवाइड बाय दस लाख इंटू एट लैक्स, तो ये बनेगा आठ हजार रुपये। तो यहाँ पे इंस्टेड आपका आठ हजार रुपये आना चाहिए और आपका ये सात लाख बानवे हजार रुपया net profit after tax CMA data में रिफ्लेक्ट करना चाहिए। आपको ये चीज क्लियर हो गई। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं।
ये हो गई आपकी ITR V. अब जब हम आते हैं अपनी ITR acknowledgement पे, computation of income पे, सॉरी computation of income पे, वहाँ पे आपको डिफरेंट सोर्स ऑफ income मिल सकते हैं, डिफरेंट सोर्स ऑफ income आपको मिल सकते हैं। तो वो पहले तो आपको as an analyst, as an relationship manager आपको वो डिफरेंट सोर्स ऑफ income को एसेस करना है, देखना है और समझना है, अंडरस्टैंड करना है कि आपका जो क्लाइंट है, जो आपका जो गारंटर है, वो कहाँ कहाँ से पैसे कमा रहा है। अब यहाँ से आपको रेलिवेंट इंफॉर्मेशन क्या एक्सट्रैक्ट हो सकती है, उसके अदर बिजनेसेस आपको रिफ्लेक्ट हो सकते हैं, अदर बिजनेसेस आपको रिफ्लेक्ट होंगे कि अच्छा कि यार मैं तो ए लिमिटेड को लोन दे रहा था, मैं तो सोच रहा था कि ये ए लिमिटेड ही चलाता है, पता लगा कि उसकी ITR कंप्यूटेशन में कि उसको बी लिमिटेड से भी कुछ income आ रही है, उसको कोई सी लिमिटेड से प्रॉफिट शेयर आ रहा है या बी लिमिटेड से कोई सैलरी आ रही है। फिर आप सोचेंगे कि यार ये तो ए लिमिटेड में पार्टनर है, तो बी लिमिटेड से सैलरी कैसे ले रहा है, कहीं बी लिमिटेड भी इसी की फर्म तो नहीं, ठीक है, या बी लिमिटेड से इसको प्रॉफिट शेयर आ रहा है, ठीक है, या बी लिमिटेड से इसको कोई इंटरेस्ट income आ रही है। तो इंटरेस्ट income दो रीजन से हो सकते हैं कि या तो इसने बी लिमिटेड को कोई लोन दे रखा है, ठीक है, या फिर ये पता लगे आपने जब तहकीकात की आपको पता लगा कि बी लिमिटेड इसी के ही फैमिली मेंबर्स की ही फर्म है, इसकी वाइफ की, इसके बाप की, माँ की, उनकी अलग की फर्म बनाई हुई है, तो उसने उसी में ही लोन के रूप में पैसा लगाया हुआ है, तो वहाँ से इंटरेस्ट आ रहा है, तो है इन्हीं की फर्म ही। तो आपको यहाँ से ग्रुप कंसर्न्स की डिटेल्स पता लग सकती है, ग्रुप कंसर्न्स की डिटेल्स पता लग सकती है, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। तो उन ग्रुप कंसर्न्स का आप सिबिल रन कीजिए, उनका रेफरेंस चेक कीजिए कि हो सकता है कि आपका borrower ए लिमिटेड अच्छे से चला रहा हो और इन फर्म्स में उसने डिफॉल्ट कर रखा हो बैंकों का, ठीक है, तो उनकी डिटेल आपको पता चल जाएगी। फर्दर आपको पता चलेगा कि ए लिमिटेड, मान लीजिए ए लिमिटेड ने का आपने बैंक स्टेटमेंट चेक किया और ए लिमिटेड अपनी सारी सेल्स ही बी लिमिटेड को कर रहा है। पहले आपको पता नहीं था कि बी लिमिटेड इसी की फर्म है, अब आपको पता चल गया कि बी लिमिटेड इसी की फर्म है। फिर तो आप बोलेंगे कि यार ये तो अपना कोई बाहर किसी को माल बेचता नहीं, अपने घराने की फर्म को ही बेची जा रहा है माल सारा। तो इस तरह से उनकी इंटरकनेक्टेड ट्रांजेक्शन्स को आपको पता चल जाएगा बैंकिंग से और अपने फाइनेंशियल स्टडी से कि इंटरकनेक्टेड ट्रांजेक्शन्स क्या हैं, ठीक है। और कोई सिबिल से पता चल जाएगा कि उनका आपस में किस तरह से कंडक्ट है उस फर्म के अंदर। हो सकता है कि आपको उनके फाइनेंशियल्स भी देखने को मिल जाएँ, तो पता चले कि वो फर्म्स ठीक तरह से रन हो भी रही हैं या नहीं हो रही हैं, या हवा में चल रही हैं, ठीक है। तो इस तरह से रेलेवेंट इंफॉर्मेशन यहाँ से अट्रैक्ट पता चल सकती है। तीसरा, आप यहाँ से कंफर्ट भी ड्राइव कर सकते हैं कि भाई ये क्लाइंट, ये जो क्लाइंट है वे सोल जिस बिजनेस को मैं लोन दे रहा हूं, जिस बिजनेस को मैं लोन दे रहा हूं उस बिजनेस के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है अकेला, उस बिजनेस के ऊपर अकेला डिपेंडेंट नहीं है, इसके और भी सोर्स ऑफ income है।
और भी सोर्स ऑफ income है इसके, तो ये आपको कंफर्ट ड्राइव हो सकता है इस चीज से कि यार मैं अगर किसी बंदे को लोन दे रहा हूं, अगर उस, वो इस बिजनेस में से 25-30 लाख रुपए साल का निकाल रहा है, मैं उसको 10 लाख का लोन दे रहा हूं, तो यार वो उस बिजनेस के अलावा उसको रेंटल इनकम्स बहुत आ रही हैं, ठीक है, उसको और तरह की और बिजनेसेस से बहुत तरह की income आ रही है, तो ये सारी income से आपको एक कंफर्ट ड्राइव हो सकता है क्लाइंट के ऊपर कि यार ये डिपेंडेंट नहीं है खाली इस बिजनेस के ऊपर। दूसरा, मैं यहाँ पे आपको एक चीज बताना भूल गया कि जो ये टोटल income और टैक्स है जैसे, तो ये चीज कई बार आपको प्रपोजल जब आप बनाते हैं ना तो आपके लिए एक कंफर्ट का पॉइंट भी हो जाता है। जब आप सैंक्शनिंग अथॉरिटी को प्रपोजल को रिकमेंड करते हैं तो आप उनको बताते हैं कि सर आप उसकी ITR देखो, आप बोल रहे हो कि मैं इस बंदे को लोन नहीं दूंगा, वो तो 50-50 लाख रुपए की टोटल income दिखा रहा है ITR में, दो दस दस लाख रुपए गवर्नमेंट को टैक्स दे रहा है, और हमने यहाँ पे उसको 25 लाख रुपए लोन देना है जो 10 लाख रुपए सरकार को टैक्स दे रहा है एनुअल, ठीक है। तो हेल्दी अगर ITR हो ना, healthy ITR, by, by healthy ITR I mean कि उसकी income अच्छी फाइल की गई हो ITR में। अब अच्छी income की डेफिनेशन क्या है वो केस टू केस वेरी करता है। अगर कोई छोटा करियाना स्टोर, छोटा कस्टमर है जो मतलब 20-25 लाख रुपए की सेल करता है, उसकी 6-7 लाख रुपए की ITR भी अच्छी खासी मानी जा सकती है। कोई क्लाइंट है जो पचास, चालीस, पचास करोड़ रुपए की सेल्स कर रहा है, उसकी 70-80 लाख रुपए की ITR बहुत अच्छी मानी जा सकती है। तो ये केस टू केस वेरी करता है कि अच्छी ITR मींस क्या, क्या कौन सी ITR अच्छी होती है। तो आप कंफर्ट भी ड्राइव कर सकते हैं। तो कंफर्ट ड्राइव करने के लिए ना आपको सिंगल ITR नहीं देखनी, आपको अपने borrower का और guarantors का टोटल देखना है कि इन सब की जैसे लेटेस्ट ITR उठा ली तो इन सबने अपनी लेटेस्ट ITR में कितनी income फाइल की और कितना टोटल टोटलिटी में टैक्स भरा इन लोगों ने, बोरोवर्स और guarantors ने। तो उससे आप ड्राइव कीजिए कि टोटलिटी में वो income tax को क्या रिपोर्ट करता है, क्योंकि ये चीज आप भलीभांति जानते हैं कि अगर मान लीजिए अगर मैं, अ, किसी अदर सोर्स से या कैसे भी सोर्स करके अगर मैं 10 लाख रुपए कमा रहा हूं तो मैं टैक्स प्लानिंग उसकी ऐसे ही करूंगा कि मैं 10 लाख रुपए पे गवर्नमेंट को ज्यादा टैक्स देने की बजाय मैं ये कोशिश करूंगा कि मैं 10 लाख रुपए में से 3 लाख रुपए की income या 5 लाख रुपए तक की income अपनी वाइफ के ITR में डाल दूं, 5 लाख रुपए की income मैं अपने मदर के ITR में डाल दूं, 5 लाख की income मैं फॉर एग्जांपल अपनी ITR में दिखा लूं, ताकि कम से कम मेरे को टैक्स देना पड़े। तो ये चीज आप चीज मतलब ध्यान में रख के चलिए, तभी मैं कह रहा हूं कि आप उसको कॉम्बिनेशन में चेक कीजिए, कंबाइन चेक कीजिए कि किस तरह से फाइलिंग हो रही है, ठीक है। तो यहां पे उसको आपको आपके आपको उसके अदर सोर्स ऑफ बिजनेस भी पता चल सकते हैं कि क्या बिजनेस उसके हो रहे हैं। तीसरा, आप जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे ना, अ, computation of income में, अ, जस्ट एक छोटा सा ही पॉइंट है आपकी नॉलेज के लिए, जैसे कई बार मैंने भी प्रैक्टिकली यूज किया है, जैसे अदर सोर्सेस ऑफ income लिखे होते हैं, अदर सोर्सेज ऑफ income होते हैं, अब मान लीजिए मैं बात करता हूं कि अदर सोर्स ऑफ income में उस बंदे को, चाहे वो गारंटर है, चाहे चाहे इंडिविजुअल है, चाहे borrower है, जैसे मर्जी, उसको ना बैंक इंटरेस्ट मिला, बैंक इंटरेस्ट ध्यान दीजिएगा, उसको बैंक इंटरेस्ट मिला दो लाख रुपए, एफडीआर इंटरेस्ट फॉर एग्जांपल, या आप सेविंग अकाउंट का भी लगा लीजिए, पूरे साल में दो लाख रुपए का उसने इंटरेस्ट शो किया। तो क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उसका बैंक में कितना बैलेंस होगा? एवरेज एवरेज बैंक बैलेंस उसने कितना मेंटेन किया हुआ होगा, जो कि उसने आपको पहले कभी नहीं बताया होगा। देखिए उसके सेविंग सेविंग अकाउंट पे क्या तीन साढ़े तीन परसेंट ब्याज मिलता है, एफडी पे कितना पाँच साढ़े पाँच परसेंट ब्याज मिलता है एवरेज। अगर मैं मान के चलूँ कि दो लाख रुपया उसका सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट था, ठीक है, तो दो लाख डिवाइड बाय साढ़े तीन परसेंट राउंड अप करके आप देख लीजिए कि ये कितनी फिगर बनेगी। ये आपकी फिगर बनेगी, मैं कैलकुलेशन करके देखता हूँ, फिफ्टी सेवन लैक्स समथिंग। तो अगर मान लीजिए उसको सेविंग अकाउंट पे ऊपर दो लाख रुपए ब्याज आया, तो आप बोलेंगे कि यार बंदे के सेविंग अकाउंट में पचास पचास साठ साठ लाख रुपए पड़े हैं, अगर एफडीओ से ब्याज है तो चलो सतवंजा लाख से चालीस पैंतालीस लाख रुपए पे आ जाएगा, तब भी तब भी चालीस पैंतालीस लाख रुपए की वर्थ उसकी बैंक बैलेंस में पड़ी है, ठीक है। इस चीज़ का आप राउंड अप करके कैलकुलेशन से अंदाजा लगा सकते हैं। और क्या चेक कर सकते हैं आप, मान लीजिए उसको पीपीएफ इंटरेस्ट आ रहा है, पीपीएफ से, पब्लिक प्रोविडेंट फंड से, उसका सेवन पॉइंट एक percent I think rate of interest है। मान लीजिए उसको पाँच लाख रुपए इंटरेस्ट आया पीपीएफ से, तो डिवाइड बाय सेवन पॉइंट एक परसेंट आपको उसका पीपीएफ का बैलेंस पता चल जाएगा कि पीपीएफ में मोटा मोटा इसका इतना बैलेंस पड़ा है बंदा, कि ये बंदा डूबा हुआ नहीं है, कि सिक्योर्ड है ये बंदा, इसके पास है दमखम, पीछे पैसा है बैकिंग अपने आप को संभालने के लिए, कल को कोई वर्स सर्कमस्टांसेस अगर आ गए तो। और क्या चेक करेंगे, जैसे डिडक्शंस आ रही होती हैं, डिडक्शंस में आप देख सकते हैं कि यार अच्छा ये एटी सी में इसने लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम दिया हुआ है, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, तो आपको एक हौसला हो जाएगा कि यार लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम कराया हुआ है, ये बंदा कल को मर भी गया तो पीछे से उसको पैसा पूसा कुछ आएगा, मतलब फैमिली को बचाने के लिए कुछ दिया हुआ है। मेडिकल इंश्योरेंस करवाया हुआ है, मेडिकल इंश्योरेंस का प्रीमियम डिडक्ट हो रहा है, ITR में उसकी डिडक्शन ले रहा है। तो ये चीज़ आपके लिए मैटर करती है कि यार ये बंदा एज्ड था, कल को भगवान ना करे कोई मिसहैपनिंग हो जाए, कुछ हो जाए, तो कई लोग तो अब जैसे मैंने भी एक दो प्रैक्टिकल सर्कमस्टांस देखे हुए हैं तो कि अनफॉर्चुनेटली क्लाइंट की फैमिली में किसी को कैंसर हो गया, तो क्लाइंट की लाखों रुपए की नेटवर्थ उड़ गई, बिजनेस पे ध्यान नहीं दे पाया, पैसे थे नहीं, लाखों रुपए बिजनेस में से निकाल के उसने उसके ट्रीटमेंट में लगा दीजिए। रिसेंटली अभी तीन चार दिन पहले का ही केस है, क्लाइंट की जो कैपिटल थी वो बुक्स ऑफ अकाउंट में एक करोड़ रुपए थी, बट वो अभी लास्ट ईयर रिड्यूस होकर पैंसठ लाख रुपए रह गई। तो मैंने क्लाइंट से पूछा कि सर पैंतीस लाख रुपए आपके कहाँ पे निकल गए, पैंतीस लाख रुपए की कैपिटल कहाँ निकली? तो उसने अपना मेडिकल रीजन बताया कि मेरे मदर को ऐसे करके कैंसर हो गया था अनफॉर्चुनेटली, तो उनका ट्रीटमेंट बहुत खर्चा हुआ, तो उस ट्रीटमेंट में मेरा सारा पैसा लग गया। तो ऐसे मेडिकल इंश्योरेंस उसके ITR में रिफ्लेक्ट हो सकता है, तो आप वो चीज़ चेक कर सकते हैं कि आ रहा है कि नहीं आ रहा। उसकी रेंटल इनकम्स के ऊपर आप फोकस कर सकते हैं, रेंटल इनकम्स कहाँ से उसको रेंटल इनकम्स आ रही हैं, और रेंटल इनकम्स मीन्स जो प्रिंसिपल्स हैं, जो लोग उसको रेंट रेंट दे रहे हैं वो कौन लोग हैं, वो कौन एंटिटीज है। कई बार उसको कॉर्पोरेट से रेंट आ रहा होता है या बैंकों से रेंट आ रहा होता है, तो आपको उसकी जायदाद का एहसास होगा कि अच्छा ये प्रॉपर्टीज इसके पास पड़ी हैं जहां से इसको रेंटल income आ रही है। और सेकेंडली उसको इतनी रेंटल income तो पर मंथ वैसे ही आ रही है, हमारा अपना बिजनेस से तो जो कमा रहा है वो कमा रहा है, पर रेंटल से भी ये इतना पैसा वहां पे कमा पा रहा है। ठीक है, और क्या देखेंगे आप, टैक्स वाले अमाउंट पे आ जाइए, टैक्स वाले अमाउंट पे आ जाइए। एक एक फैक्टर अभी रहता है, इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो अभी मैं लास्ट स्लाइड में बताऊंगा, इसके बाद आज का वीडियो क्लोज कर देंगे। टैक्स अमाउंट पे आ जाइए। अब टैक्स अमाउंट हो, होता है advance tax, self assessment tax. Self assessment means जो उसने अपने आप से जमा कराया बिना गवर्नमेंट की ओ, कोई दखल अंदाजी के। एक TDS होता है, ठीक है। ये तीन तरह के टैक्स नॉर्मली देखे जाते हैं, टीसीएस भी होता है, बट मैं इन तीनों का ही जिक्र करूंगा। तो इससे आपको क्या अंदाजा लगता है, मैं आपको एक प्रैक्टिकल सिनेरियो बताता हूं कि आप कहां पे फंसते हैं जाके। अब देखिए, अब अभी जो अब आप आपके पास कोई borrower लोन लेने के लिए आया तो 2021-22 जो लास्ट ईयर हमारा बीता है उसकी आपके पास प्रोविजनल बैलेंस शीट आती होगी, provisional balance sheet, rough balance sheet, क्योंकि ऑडिट तो अभी कंप्लीट चल रहा है, ऑडिट तो अभी कंप्लीट हुआ नहीं। प्रोविजनल बैलेंस शीट आती होगी। मान लीजिए उस प्रोविजनल बैलेंस शीट में क्लाइंट ने अपना प्रॉफिट दिखाया एक करोड़ रुपए, एक करोड़ रुपए अपना प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपको दिखा दिया, बिफोर टैक्स आपको दिखा दिया, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि सर आप बता रहे हैं कि प्रोविजनल बैलेंस शीट में एक करोड़ बिफोर टैक्स प्रॉफिट आएगा, पर कहीं जब आप ऑडिट कराएंगे, ITR भरेंगे तो प्रॉफिट कहीं कम ना कर दें। आप बताएं कि एक करोड़ रुपए का प्रॉफिट दिखा के आपने advance tax कितना जमा करवाया, advance tax कितना जमा कराया। तो क्लाइंट बोलेगा कि जी मैंने तो advance tax पंद्रह लाख रुपए जमा कराया है। आप बोलेंगे कि सर एक करोड़ के ऊपर तो मिनिमम आपको तीस परसेंट के हिसाब से भी चले तो तीस लाख रुपए आपका टैक्स देना बनता है, आपने तो पंद्रह लाख रुपए टैक्स जमा कराया है, तो हो सकता है कि आप मेरे को बुद्धू बना रहे हो और यहाँ पे मेरे को प्रोविजनल बैलेंस शीट में एक करोड़ का प्रॉफिट दिखा के मेरे को लोन ले लें, जब बाद में ITR भरें, बैलेंस शीट को फाइनल करें, तब खाली पचास लाख का ही प्रॉफिट दिखा दें और उसके ऊपर तीस परसेंट टैक्स बनता है पंद्रह लाख रुपए, वो आपने दिया ही हुआ है, कल को धोखा ना कर दे मेरे साथ। तो क्लाइंट बोलेगा कि नहीं जी ऐसा नहीं होगा, मैं जो बाकी टैक्स है वो self assessment में जमा कराऊंगा।
वो सेल्फ असेसमेंट में जमा करा दूंगा, ITR फाइल करते समय मैं 15 लाख रुपए का टैक्स अपने आप से भर दूंगा। हालांकि उसको ऊपर उसको ब्याज भी पड़ेगा, पर कहता मैं भर दूंगा, कहता मैं हर साल ऐसे ही करता हूं, जब मेरी बैलेंस शीट फाइनलाइज होने लगती है तो मैं सेल्फ असेसमेंट में 30-40% जो पोर्शन ऑफ टैक्स है वो अपना सेल्फ असेसमेंट में ही जमा कराता हूं। आपको तो क्लाइंट ने ये बात बोल दी, अब आप उसकी लास्ट ईयर की ITR खोलेंगे, ITR में क्या खोलेंगे, computation of income, computation of income खोलेंगे और उसकी बात को क्रॉस चेक करेंगे कि अच्छा लास्ट ईयर भी उसने सेल्फ असेसमेंट में कितना टैक्स जमा कराया, out of total tax self assessment में कितना जमा कराया। मान लीजिए लास्ट ईयर भी उसने सेल्फ असेसमेंट में 30-40% ऑफ टोटल टैक्स उसने सेल्फ असेसमेंट में जमा कराया था, तो आप अपनी सैंक्शनिंग अथॉरिटी को ये जस्टिफाई कर सकते हैं कि सर उसने 15 लाख ही दिया है फिलहाल advance tax, पर उसने बोला है कि मैं सेल्फ असेसमेंट में जमा कराऊंगा कि मैं हर साल ऐसे ही करता हूं, तो लास्ट ईयर भी ऐसे ही हुआ था, उसने advance tax में इतना कराया था और बाकी खुद से ITR फाइल करते समय सेल्फ असेसमेंट में भरा था, मैंने लास्ट ईयर के ITR में से चेक कर लिया। ये चीज पे आप फंस सकते हैं, तो इस चीज का इस तरह से आप डिस्कशन वहां से कर सकते हैं। ये TDS वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। TDS वाला पॉइंट जो सर्विस प्रोवाइडर्स एंटिटीज हैं, जैसे वो जॉब वर्क पे काम करते हैं, जिनके काम पे TDS कटता है, उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है TDS वाला पॉइंट। क्यों? क्योंकि इससे आप वेरीफाई कर सकते हैं कि उसको कितनी इनकम मिली है एक्चुअल में। अब जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, मेरे पास एक जॉब वर्कर का केस आया था, जॉब वर्कर का केस आया था, वो डाइंग करता था खाली कपड़ों की, तो डाइंग चार्जेस लेता था, तो डाइंग चार्जेस के ऊपर उसको TDS डिडक्ट करके पेमेंट मिलती है। वो कह रहा है मुझे कि सर मेरा 100% काम जॉब वर्क वाला ही है। मैंने कहा अच्छा जी ठीक है। तो मैंने उसको बोला कि सर 2021 में आपकी जॉब वर्क जो ये कमाई है सारी 15 करोड़ रुपए आ रही है, तो अगर इस पे TDS आपका कटा है तो ये 15 के 15 करोड़ रुपए आपके उसमें दिख रहे होंगे फॉर्म 26 एस में, ठीक है। वो फॉर्म 26 एस उसके पास डाउनलोड नहीं हो रहा। फिर उसने मेरे को computation of income दी, वहां पे मैंने TDS की पूरी डिटेल्ड लिस्ट होती है, लिस्ट होती है कि कौन कौन सी एंटिटीज ने TDS काटा है, कितना कितना TDS काटा है, किस कितनी कितनी टोटल अमाउंट थी, और जो वो टोटल अमाउंट है आपकी 15 करोड़ से टैली करनी चाहिए, और जो TDS है वो तो चलो आपका टैली करेगा ही। और इसमें से आपको पता चल जाएगा कि ये जेन्युइन इनकम है, क्योंकि TDS में कोई घपलेबाजी नहीं होती, ये जेन्युइनली डिडक्ट होता है, ठीक है। तो साथ में आपको उसकी पार्टीज के नाम पता चल जाएंगे कि किन किन पार्टी से डील कर रहा है वो बंदा। तो बड़ी बढ़िया इंफॉर्मेशन यहां से आपको मिल जाती है, और उसका क्लाइंट का जो जॉब वर्क वाला बिजनेस है, जो सर्विस मॉडल वाला बिजनेस है, वो यहां से वेरीफाई हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपको वहां से पता चल जाएगी। अब नेक्स्ट पॉइंट इसमें क्या है, लास्ट जो पॉइंट, जो आपका बिजनेस एंड प्रोफेशन है, जो आपका बिजनेस है, जैसे ए लिमिटेड का बिजनेस है, उसका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट।
ये मेरे साथ बहुत बारी हुआ है प्रैक्टिकली। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जैसे नेट प्रॉफिट आया होता है, डेप्रिसिएशन आई होती है, या कुछ और चीज़ें होती हैं, ठीक है, income अलाउड डिसअलाउड जो जो भी यहाँ पे अदर इनकम्स भी हो, हो सकती हैं। तो ITR की जब computation of income आप चेक करेंगे ना, computation of income, तो वहां पे बिजनेस एंड प्रोफेशन की income की कैलकुलेशन होगी। वहां पे जब कैलकुलेशन होती है ना इन computation of income में कि कैसे बनाई गई बिजनेस income, तो वहां पे वो शुरुआत करते हैं कि profit as per books, depreciation as per books, partnership के केस में जैसे इंटरेस्ट टू पार्टनर्स कितना, सैलरी टू पार्टनर्स कितना, वो भी यहाँ पे मेंशन करते हैं। तो इन चीजों को आप अपनी किताबों से टैली जरूर कर लीजिएगा। हो सकता है कि आपको जो बुक्स उसने प्रेजेंट की हो वो पहले वाली प्रेजेंट कर दी हो, बाद में ITR फाइल करते समय उसने अपनी बुक्स को रिवाइज कर दिया गया कर दिया हो और आपको पुरानी बुक्स पहले ही दे, दे दी हो, पुरानी बैलेंस शीट दे दी हो, धोखे से भी दे, दे सकता है, ये जेन्युइन मिस्टेक भी हो सकती है। तो मेरे साथ ये बहुत बारी हुआ है कि प्रॉफिट ही नहीं टैली कर रहा, बुक्स में प्रॉफिट आ रहा है दस हजार रुपए का यहाँ पे, और यहाँ पे जो उन्होंने लिखा है कि प्रॉफिट एज पर बुक्स जो उठाया है वो उठाया है बीस हजार रुपए का या मान लीजिए पांच हजार रुपए का। तो पता चला कि उसके जो बैलेंस शीट ही हमें प्रॉफिट एंड लॉस सबमिट किए हैं वो है ही बेकार, वो यूजफुल ही नहीं है, क्योंकि वो उसने पहले बनाए थे, उसके अकाउंटेंट ने सो ऑन जो भी उसका बहाना होगा कि गलती से फाइल कर दिए, गलती से दे दिया बैंक को, पर वो उसमें फ्रॉड भी हो सकता है। ये चीज़ का ध्यान रखिए कि अब वो इसकी जेन्युइनिटी में मत जाइएगा कि वो हर बार ही जेन्युइन हो। तो जो कैलकुलेशंस यहाँ पे बनाई गई होती हैं उन कैलकुलेशंस को एक बार क्रॉस चेक जरूर मारे उसके साथ कि भाई ये जो फिगर्स उठाई हैं बुक्स ऑफ अकाउंट से, क्या वो बुक्स ऑफ अकाउंट के साथ टैली हो रही हैं? तो टैली अगर नहीं हो रही तो बहुत क्वेश्चनेबल चीज़ है। या तो ITR आपकी बाद में रिवाइज हुई होगी, ITR गलत दी है आपको, ITR रिवाइज हुई होगी, या बुक्स ऑफ अकाउंट आपको गलत दी है, कोई तो चीज़ गलत है, नहीं तो कोई ना कोई सुटेबल उसके पास जस्टिफिकेशन होगी, तो वो जस्टिफिकेशन उससे डिमांड कीजिए और पूरे अच्छे से उसकी तहकीकात कीजिए, ठीक है। अब अगर मैं I don't know कि आपको ये दिखेगा नहीं दिखेगा, ये देखिए ये एक ITR acknowledgement का फॉर्मेट है ITR V का, जो लेटेस्ट आजकल चल रहा है। जैसे हम I don't know कि आपको अब कितना देख पा रहे हैं, I hope so कि आपको नजर आ रहा होगा। PAN no. है, Name है, एड्रेस है, स्टेटस है कि इंडिविजुअल है कि फर्म है। ये देखिए filed under section 139(1 on और बिफोर ड्यू डेट ये लिखा हुआ है, ITR का फॉर्म नंबर लिखा हुआ है, acknowledgement नंबर लिखा हुआ है, टोटल income लिखा हुआ है, टैक्स पेबल कितना है, ये सारी डिटेल्स कैलकुलेशंस यहाँ पे दी हुई हैं। तो इस तरह से एक ITR V आप यहाँ पे शो करती है।
अब ये जैसे एक ITR acknowledgement का फॉर्मेट है। अब देखिए यहाँ पे ये date of birth, date of incorporation आ रही है। ये मतलब कंप्यूटर जनरेटेड ITR V है, computation of income, I don't know कि आपको दिख पा रही है नहीं दिख पा रही। इसमें पार्टी की डिटेल आ रही है। अब जैसे यहाँ पे देखिए net profit as per profit and loss account, यही मैं चीज़ आपको लास्ट में बता रहा था कि ये फिगर आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट से टैली करनी चाहिए। Depreciation, partner remuneration, partner salary, जो भी ये फिगर्स जो उन्होंने बुक्स ऑफ अकाउंट के हिसाब से उठाई हैं, ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स के साथ आप टैली जरूर कीजिए। ये जो फिगर्स होती हैं ये उनकी सेल्फ कैलकुलेशन होती है as per income tax law, इसको आप क्रॉस चेक नहीं कर सकते। पर ये जो बुक्स ऑफ अकाउंट से आई हैं ये चीज़ आपको बुक्स ऑफ अकाउंट से आपकी टैली होनी चाहिए। तो ये एक computation of income होती है जिसमें ये advance tax कितना, TDS कितना, self assessment tax कितना, ये सारी कैलकुलेशन। और उसके बाद ये TDS advance tax की आगे ये भी बताया होता है। ये तो अभी सिंगल पेज आपको नजर आ रहा है, इसकी दो तीन पेज की होती है, मिनिमम दो पेज की होती है computation of income. तो advance tax में यहाँ पे आपको ये भी दिखाया जाएगा कि advance tax कौन कौन सी डेट को फाइल हुआ, क्या क्या acknowledgement नंबर है, रिसीट नंबर क्या है। TDS का तो मैंने आपको बता ही दिया था, self assessment tax का भी मैंने आपको बता दिया था। तो ये इस तरह से computation of income शो होती है। तो साथ में आप जब computation of income में आप ये भी चीज देख सकते हैं, उसकी कैपिटल गेन की income, कैपिटल गेन की income है जैसे उसकी प्रॉपर्टीज की सेल परचेज की income, शेयर्स सिक्योरिटीज की सेल परचेज की income. तो इससे आपको क्या अंदाजा लग सकता है कि यार मान लीजिए उसकी ITR आप दो तीन साल की देख रहे हैं, हर साल क्लाइंट प्रॉपर्टी ही प्रॉपर्टी बेची जा रहा है, प्रॉपर्टीज ही सेल करी जा रहा है क्लाइंट। तो ये चीज़ आपके लिए एक दिमाग में क्वेश्चन बन सकता है कि यार सर आप इतनी प्रॉपर्टियों क्यों बेच रहे हो हर साल, मतलब ऐसा क्या हो गया कि प्रॉपर्टीज बेचने की जरूरत पड़ सकती है। शेयर्स एंड सिक्योरिटीज में खरीद बेच बहुत कर रहा है और उससे बहुत ज़्यादा लॉस कमा रहा है। तो ये भी आपके लिए कंसर्न हो सकता है कि सर मतलब आप अपना पैसा एक तो यहाँ से आप हमारे पास लोन लेने आ रहे हो, दूसरी जगह आप शेयर सिक्योरिटीज में पैसा लगाई जा रहे हो, बेची जा रहे हो, लगाई जा रहे हो और वहां से इतना इतना लॉस कमा रहे हो। ठीक है, अगर आप ये काम छोड़ देते तो शायद आपको लोन देने की जरूरत ही ना पड़ती। तो ये चीज़ें हैं जो बड़ी अच्छी आपको एक पिक्चर बना के दे सकती हैं क्लाइंट की, राइट। तो I hope आपने इस टॉपिक को समझा होगा, अच्छे से एंजॉय किया होगा। बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। Thank you guys, thank you very much.